Hello friends, rava idli तो आपने बहुत बार ट्राई करी होगी, पर क्या आपने कभी Vegetable Idli ट्राई करी है? खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए शुरू करते हैं Instant Vegetable Idli की रेसिपी। आई होप आपको ये रेसिपी बहुत ही पसंद आने वाली है। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले पैन में मैंने लिया है डेढ़ कप रवा यानी कि सूजी, और एक कप से थोड़ी सी कम इसमें ऐड करेंगे दही। लगभग तीन चौथाई कप दही इसमें ऐड करनी है और साथ में ऐड करेंगे आधा कप पानी। एक बार मैं आधा कप ही पानी ले रही हूँ, बाद में हम जो है इसको एडजस्ट कर लेंगे। तो आधा कप पानी और एक कप से थोड़ी सी कम दही ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो अभी आप देख सकते हैं बैटर जो है थोड़ा थिक लग रहा है, तो यहाँ पर मैं आधा कप पानी और इसमें ऐड करूँगी। तो टोटल एक कप पानी चला गया है और दही जो है एक कप से थोड़ी सी कम है। तो ये जो बैटर है ना, इससे लगभग पंद्रह Idli जो है हमारी बनकर तैयार हो जाएंगी। तो अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देख सकते हैं आप कितना फ्लोइंग कंसिस्टेंसी में ये बैटर है। अब इसे ढककर पंद्रह मिनट के लिए हमें रख देना है। अब हमें लेना है एक पैन और इसमें तैयार करेंगे हम तड़का वेजिटेबल का। तो एक टेबलस्पून इसमें मैंने ऑयल डाला है और ऑयल जब हल्का सा गर्म हो जाएगा ना तो इसमें डालेंगे हम राई। तो यहाँ पर एक चम्मच जो है मैंने राई ली है और राई को हमें थोड़ी तेज़ आंच पर तड़कना है। जब ये बिल्कुल अच्छे से तड़कने लग जाएगी ना, एकदम डांस करने लग जाती है ना जब राई, तब तक हमें इसे तड़क लेना है। तो देखिए अब जो है तड़कने लग गई है राई एकदम अच्छे से। तो अब इस स्टेज पर हमें इसमें ऐड करना है अदरक। अदरक जो है मैंने एक इंच टुकड़ा लिया था और इसे ग्रेट कर लिया था। अदरक को हल्का सा हमें सोटे कर लेना है और इसे सोटे करने के बाद हम इसमें मिक्स वेज ऐड करेंगे। तो आपके पास जो भी वेजिटेबल्स अवेलेबल हों घर पे आप इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर शिमला मिर्च ली है, एक बारीक कटी शिमला मिर्च, एक बारीक कटी गाजर, एक बारीक कटा टमाटर और एक बारीक कटा प्याज। ये सारी वेजेस हमें सोटे कर लेनी है। फ्लेम को आप यहाँ पर मीडियम रखें और इसे हाफ कुक कर लेना है। हाफ कुक जब ये अच्छे से हो जाए ना तो उसके बाद हमें इसमें ऐड करनी है थोड़े से कड़ी पत्ते। तो यहाँ पर मैं पाँच से छः जो है कड़ी पत्ते भी इसमें ऐड करूँगी और उसे भी थोड़ा सा हमें सोटे कर लेना है। कड़ी पत्ते का जो फ्लेवर है ना Idli में काफ़ी अच्छा आता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अब इसमें ऐड करेंगे हम मसाले। तो मैं ले रही हूँ नमक स्वादानुसार और नमक के साथ इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी काली मिर्च और लाल मिर्च। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल सकते हैं। और अब ये जो मसाले हैं ना, नमक, काली मिर्च और लाल मिर्च, इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और हमारा जो Idli का मसाला है वो बनकर तैयार हो गया है। फ्लेम ऑफ कर देना है और अब जाना है हमें Idli स्टैंड की तरफ। इसमें ऐड करेंगे एक गिलास पानी और मीडियम फ्लेम पर इसे ढककर रख देंगे पाँच मिनट के लिए। अब Idli स्टैंड को हमें ऑयल से ग्रीस कर देना है। ये स्टेप आप ज़रूर फॉलो करें, अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर दें इसको। और उसके बाद जो Idli का बैटर है हम देखेंगे पंद्रह मिनट हो चुके हैं और Idli का बैटर जो है अच्छे से सोक भी हो गया है, आप देख सकते हैं।
रवा जो है अच्छे से फूल भी गई है। अब इस स्टेज पर हमें इसके अंदर जो वेजेस हमने कुक करके रखी है वो इसमें ऐड कर देनी है। तो यहाँ पर ये वेजेस मैं ले रही हूँ और इसमें अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। Vegetable Idli खाने में टेस्टी होती है और हेल्दी भी होती है क्योंकि इसमें काफ़ी सारी सब्जियाँ भी हमने ऐड कर दी हैं। तो ये अच्छे से इसके अंदर मिक्स कर लेना है और आप देख सकते हैं ये कलरफुल सी Idli बनकर बाहर आएगी, मतलब बहुत ही अच्छा लुक आएगा इसका। और अब इसमें हमें फ्रूट सॉल्ट ऐड करना है, तो उसके लिए मैंने लिया है इनो का एक पाउच। एक पाउच इनो का जो है हमें इसमें ऐड कर देना है। अब इसमें एक चम्मच पानी ऐड करेंगे, इससे क्या है इनो जो है एक्टिवेट हो जाती है। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। बस एक ही मिनट अच्छे से इसको मिक्स करें और उसके बाद इसे तुरंत जो है Idli स्टैंड में डाल दें कुक होने के लिए, क्योंकि जब इनो डालते हैं तो उसे तुरंत ही हमें Idli को जो है स्टीम कुक करना होता है। तो अब इसके अंदर आप जो बैटर है ट्रांसफ़र कर दें और ये Idli जो है खाने में बहुत ही टेस्टी बनेगी। आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर दीजिए। और हाँ, बेल आइकन पर जाकर ऑल पर क्लिक करना ना भूलें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस भी आपको मिलते रहें। तो अब इसे हम स्टीम कुक करेंगे 15 मिनट के लिए और ध्यान रखें Idli हमें लो फ्लेम पर कुक करनी है। फ्लेम को बिल्कुल लो पर रखें और 15 मिनट में जो Idli हमारी बनकर तैयार हो जाएगी। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ 15 मिनट के बाद। तो 15 मिनट हो चुके हैं और Idli जो है हमारी अच्छे से कुक हो गई हैं। तो अब देखिए कितनी कलरफुल सी लग रही है और कितनी बढ़िया बनकर तैयार हुई है। तो अब चेक करने का एक तरीका आपको बता देती हूँ। एक टूथपिक लेना है और उसे इसके अंदर इंसर्ट करके देखिए, अगर ये एकदम क्लीन बाहर आता है इट मीन्स जो Idli है हमारी अच्छे से अंदर से बेक हो गई है, स्टीम कुक हो गई है। तो अब इस स्टेज पर फ्लेम को हमें ऑफ कर देना है और इसे ठंडा होने के लिए रख देना है। ठंडा होने के बाद जो Idli है उसे हम डिमोल्ड करेंगे। तो दिखाती हूँ मैं आपको ठंडा होने के बाद। ये देखिए नाइफ से साइड से एजेस को थोड़ा सा कट कर लें और उसके बाद जो है ये इजीली बाहर आ जाएगी Idli. और आप पास से भी देख सकते हैं कितनी बढ़िया कलरफुल सी और Healthy Idli हमारी बनकर तैयार हुई है। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो अपनी फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ इसे शेयर करें। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। Till then take care and keep watching Anju Dang Janweja's kitchen.